हेलो दोस्तों, अंजना के चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों, आज मैं एक बहुत ज़रूरी टॉपिक के बारे में बात करना चाहती हूँ। दोस्तों, वो रिश्ता है पति पत्नी का। दोस्तों पति पत्नी का रिश्ता ऐसा होता है जिसमें दोनों मिलकर हर उतार चढ़ाव का सामना करते हुए एक दूसरे के साथ आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इन अनुभवों के साथ दोनों में एक दूसरे के प्रति परवाह और आपसी समझ भी बढ़ती है। एक शादी जब काफ़ी लंबी चलती है तो जोड़ों के बीच एक सही तालमेल भी बन जाता है, लेकिन कई बार यह समझदारी जीवन में बोरियत ला देती है दोस्तों, और जीवन का आनंद गायब होने लगता है। जीवन भर घर, परिवार और पति बच्चों की ज़िम्मेदारी संभालते संभालते दोनों के रिश्ते में एक ठहराव सा आ जाता है। तो इसलिए हमें चाहिए दोस्तों कि कौन कौन सी ऐसी बातें हैं जो हमें अपने पति के साथ या अपनी पत्नी के साथ करनी चाहिए और कैसे समय बिताना चाहिए। दोस्तों, आप अक्सर ये सोचते रहते होंगे कि पहले चीज़ें कैसी हुआ करती थी और अब ये बदल चुकी हैं। ऐसा सोचने के बजाय परिवर्तन को स्वीकार करें और नए तरीके से जीवन का आनंद लें। अगला है दोस्तों, पूरा समय और ध्यान। विवाह को भले ही कितने ही साल बीत गए हों, लेकिन अपने जीवन साथी को समय और महत्व देना बहुत ज़रूरी होता है। इससे रिश्ते में मजबूती आती है। अक्सर ऐसा देखा गया है कि परिवार और बच्चों और रिश्तेदारों की जिम्मेदारियाँ निभाते निभाते हम महिलाएँ जीवन साथी के साथ समय नहीं गुजार पाती और रिश्ते में दूरियाँ आ जाती है। इसलिए एक साथ समय गुजारना पति पत्नी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगला है दोस्तों, भावनात्मक जुड़ाव। दोस्तों, वैवाहिक जीवन में मिठास भरने के लिए अपने जीवन साथी से भावनात्मक रूप से जुड़ना बहुत ज़रूरी है। अगर कोई पति पत्नी के साथ भावनात्मक रूप से जुड़ाव महसूस नहीं कर पा रहा है तो रिश्ता कमज़ोर हो जाता है। और अगर हम एक दूसरे के साथ विश्वास नहीं कर पाते, एक दूसरे को विश्वास नहीं दिला पाते, तो हमारा रिश्ता कमज़ोर हो जाता है। अगला है दोस्तों, खुशनुमा माहौल। भले ही आपके विवाह को तीन या चार दशक भी बीत गए हों दोस्तों, लेकिन अपने जीवन साथी के साथ हँसी मजाक ज़रूर करना चाहिए। ऐसा करने से रिश्ते में रोमांस बना रहता है। कभी-कभी आप पुरानी बातों को याद कर एक दूसरे की टांग खिंचाई भी हँसी खुशी से कर सकते हैं। अगला है दोस्तों, सेहत का भी ख्याल। दोस्तों, हमारी जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, सेहत से जुड़ी परेशानियाँ भी हमें तंग करने लगती हैं। ऐसे में एक दूसरे की सेहत का ज़रूर ध्यान रखें। अगर कोई एक जीवन साथी बीमार है या कुछ भी उसको हो गया है, डायबिटीज़ है, हाई ब्लड प्रेशर है या दिल की बीमारी कुछ भी है, तो भी उस चीज़ को स्वीकार करें और अपने जीवन साथी का ख्याल रखें और उसको ज़्यादा से ज़्यादा खुशी देने की कोशिश करें।
तभी हमारा रिश्ता भरोसेमंद और अच्छा चल सकता है। अगला है दोस्तों, तनाव से कोसों दूर रहें। उम्र बढ़ने के साथ ही मानसिक तनाव भी सेहत पर हावी होने लगता है। ऐसे में ज़रूरत होती है दोस्तों कि हम लोगों को तनाव पर चर्चा करें और उसका कोई हल निकालें। सुबह शाम साथ वॉक करने जाएँ और खुश रहने की कोशिश करें। लेकिन हम मिडिल क्लास फैमिली जैसे कि हम गृहिणी हैं तो हमें सुबह शाम काम भी होता है तो कोई बात नहीं, फिर भी अपने पति के लिए या अपने पत्नी के लिए, अपने पति के लिए ज़रूर समय निकालें और एक दूसरे को महत्व दें और कोई भी ऐसी तनाव की फालतू बात अपने पति से शेयर ना करें। अगला है दोस्तों, कभी तुलना ना करें। अपने जीवन साथी को तुलना जीवन के किसी भी पड़ाव पर कभी भी किसी और से नहीं करनी चाहिए। हाँ, हो सकता है कोई दूसरा जोड़ा हर काम में, हर चीज़ में परफेक्ट हो सकता है, आपका जीवन साथी नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे को उस चीज़ को स्वीकार करना है और हमारा पति या हमारी पत्नी जैसी भी है, हमारे को उसी में संतुष्टि रखनी चाहिए। हमें किसी दूसरे से, चाहे कोई दूसरा कितना भी बड़ा करोड़पति क्यों ना हो, कितना भी बड़ा वो क्यों ना हो, लेकिन हमें अपने जीवन साथी से ही संतुष्टि करनी चाहिए और कभी अपने जीवन साथी की दूसरे से तुलना ना करें, क्योंकि भगवान ने सबको संसार में एक जैसा नहीं बनाया है। हर कोई अपने लिए, अपने परिवार के लिए दोस्तों खास होता है। अगला है दोस्तों, थोड़ा समय। अगर किसी वजह से आपका जीवन साथी गुस्से में या परेशान है तो उसे कुछ देर के लिए अकेला भी छोड़ देना चाहिए ताकि वो थोड़ा शांत हो सके और एक दूसरे के ऊपर, चाहे वो पति है चाहे वो पत्नी है, एक दूसरे के ऊपर गुस्से से हावी ना हो। अगर आप एक दूसरे पर 24 घंटे गुस्से से हावी होते रहते हैं तो रिश्ता कमज़ोर होने लगता है। अगला है दोस्तों, मानसिक चोट ना पहुंचाएँ। पति पत्नी में मन मुटाव और लड़ाई झगड़ा होना आम बात है। ऐसी स्थिति में एक बात का जरूर ध्यान रखना चाहिए कि चाहे जितना भी झगड़ा क्यों ना हो जाए, लेकिन कभी भी ऐसी बात नहीं बोलनी चाहिए जिससे कि उन्हें मानसिक चोट पहुंचे। कभी भी घर घर छोड़कर जाने की बात या शादी तुमसे ना हुई होती तो बहुत अच्छा होता, ये बातें कभी ना कहें। इससे क्या होता है कि जीवन साथी, चाहे वो पति हो चाहे पत्नी हो, उनकी बात, उनके मन को, मस्तिष्क को बहुत बड़ी चोट पहुंचती है। तो कभी भी उनके मन को मानसिक चोट ना पहुंचाएँ। अगला है दोस्तों, बुराई करने से बचें। परिवार के सदस्यों की बुराई करना और उन्हें नीचा दिखाना आपके वैवाहिक रिश्ते को पूरी तरह प्रभावित कर सकता है। अगर आपके विचार ससुराल पक्ष के लोगों से मेल नहीं खाते हैं तो अपना पक्ष खुलकर अपने जीवन साथी के सामने रखें और मिलकर इस समस्या का कोई हल निकालें।
अगला है दोस्तों कि समय समय पर अपने जीवन साथी को तोहफा भी ज़रूर देना चाहिए। ऐसा करने से वह स्पेशल महसूस करेंगे और आपस में खुशियाँ बढ़ेगी और दाम्पत्य जीवन में गंभीरता के साथ साथ मनोरंजन भी बना रहेगा। कभी कभी अपने जीवन साथी के साथ डिनर पर या किसी अच्छे रेस्टोरेंट में खाना खाने भी ज़रूर जाएँ, क्योंकि ऐसा करने से आपके रिश्ते में थोड़ा सा कहीं घूमने भी ज़रूर जाएँ, उससे बोरियत महसूस नहीं होगी और आपका रिश्ता अच्छा बना रहेगा। दोस्तों, दाम्पत्य जीवन में ईर्ष्या और द्वेष कुछ गलत आदतों के चलते जगह बना लेते हैं, जिसकी वजह से रिश्ता दरकने लगता है और रिश्ते से प्रेम गायब होने लगता है। तो इसलिए दोनों पति पत्नी को चाहिए कि बुढ़ापे तक एक दूसरे का सहारा बने और हँसी खुशी अपना जीवन व्यतीत करें। चाहे आपके बहू बेटे भी आ गए हों, फिर भी अपने जीवन साथी को भी समय दें और अपने परिवार और अपने बच्चों को भी समय दें। दूसरों की बातों से, चाहे वो पड़ोसी हो, चाहे रिश्तेदार हो, चाहे कोई हो, उनको भी समय दें, लेकिन अपने जीवन साथी को खुश रखने की हर हाल में कोशिश करें। तभी एक पति पत्नी का रिश्ता सालों साल चलता रहेगा। तो आशा करती हूँ आप सबको मेरी ये बातें पसंद आई होगी। तो please subscribe my channel. Thank you.